अपने चैनल baskalos academy में। तो मैं आज आप लोगों के सामने बिहार के इतिहास से संबंधित तीस प्रश्नों का संग्रह लेके आई हूँ, जो लूसेंट की किताब से है। और ये तीसों क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो बिहार आगामी जो है bpsc का एग्जाम है, बिहार दरोगा का है, सबके लिए बहुत ही उपयोगी है। ये आपके लिए टेस्ट, टेस्ट जैसा है। तो देखिए इसका क्वेश्चन और इसका आंसर देते जाइए कमेंट में। पहला क्वेश्चन है कि मूल रूप से बिहार शब्द का क्या अर्थ होता है? मूल रूप से बिहार शब्द का अर्थ क्या है? पहला है ए में बौद्ध मठ, ऑप्शन बी में है देवदूतों की भूमि, ऑप्शन सी में है आर्य प्रदेश और डी में है हरियाली का प्रदेश। साइड में लिखा हुआ है क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, कब कब पूछा गया है, पैंतालीसवीं bpsc का क्वेश्चन है, दो हज़ार दो में जो पूछा है। तो हमको भी इसे तो देखना है, इसका आंसर आप लोग कमेंट में दे सकते हैं। तो मूल रूप से बिहार शब्द का अर्थ क्या होता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा क्या ऑप्शन नंबर ए बौद्ध मठ। बिहार शब्द का अर्थ क्या होता है? बौद्ध मठ होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन, प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस शताब्दी में हुआ था? प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस शताब्दी में हुआ था? ऑप्शन ए में क्या है? ईसा पूर्व चौथी शताब्दी। ऑप्शन बी में है ईसा पूर्व छठी शताब्दी। ऑप्शन सी में है ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी और ऑप्शन डी में है ईसा पूर्व पहली शताब्दी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ईसा पूर्व छठी शताब्दी, ऑप्शन नंबर बी। मगध साम्राज्य का प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस शताब्दी में हुआ था? मगध साम्राज्य का सबसे पहले सर्वप्रथम उत्कर्ष ईसा पूर्व छठी शताब्दी में। क्वेश्चन नंबर देखते हैं तीसरा, ईसा पूर्व छठी सदी में विश्व की प्रथम गणतंत्रात्मक व्यवस्था कहाँ थी? ईसा पूर्व छठी शताब्दी में विश्व की प्रथम गणतंत्रात्मक व्यवस्था कहाँ थी? ऐसे भी जानते हैं कि पहले गणतंत्र व्यवस्था कहाँ थी? बिहार में ही थी। तो बिहार में कहाँ थी? ऑप्शन ए में क्या है? वैशाली, ऑप्शन बी में एथेंस है, सी में स्पार्टा है और डी में पाटलिपुत्रा है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए वैशाली। ईसा पूर्व छठी शताब्दी में विश्व की प्रथम गणतंत्रात्मक व्यवस्था कहाँ थी? वैशाली में थी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया था? पहला गणतंत्र कहाँ था विश्व का? वैशाली में ही, वो किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो ऑप्शन ए में क्या है? पहला में मौर्य, और बी में क्या है? नंद, सी में गुप्त और डी में लिच्छवी। तो इसका तो आप लोग सब जानते ही होंगे कि इसका आंसर क्या हो जाएगा। विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी लिच्छवी के द्वारा।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, पांचवा, कि बिंबिसार ने निम्नांकित में से किस राज्य से वैवाहिक संबंध स्थापित नहीं किया था? निम्नलिखित राज्यों में से बिंबिसार ने किस राज्य से वैवाहिक संबंध स्थापित नहीं किया था? तो हम पढ़ें क्या वैवाहिक संबंध स्थापित करके अपने राज्य का विस्तार करता था बिंबिसार। तो इनमें से चारों जो ऑप्शन उसमें से किससे हो वैवाहिक संबंध स्थापित नहीं किया। पहला ए में क्या है ऑप्शन कौशल, बी में क्या है वज्जी लिच्छवी जो वैशाली से बोलते हैं, सी में मद्र है और डी में विदेह है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी विदेह। बिंबिसार ने विदेह से विदेह से क्या किया था? वैवाहिक विदेह राज्य से वैवाहिक संबंध स्थापित नहीं किया था। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, राजकुमारी चलहना कौन थी? राजकुमारी चलहना कौन थी? ऑप्शन नंबर ए में क्या है? वज्जी लिच्छवी राजकुमारी। ऑप्शन नंबर बी में क्या है? कौशल राज की पुत्री। ऑप्शन नंबर सी में मद्र राजकुमारी। ऑप्शन नंबर डी में इनमें से कोई नहीं। आप लोगों को टाइम मिलते जा रहा है, आप लोग कमेंट अपना आंसर दे दीजिए ताकि आपका भी टेस्ट हो जाएगा। बिहार का जो बिहार संबंधित क्वेश्चन है उसका, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? राजकुमारी चलहना कौन थी? तो इसका आंसर हो जाएगा वज्जी लिच्छवी की राजकुमारी, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात, निम्नलिखित में से किस राजा ने वैवाहिक नीति अपनाकर अपने राज्य की स्थिति मजबूत की थी? ऑप्शन नंबर ए में देखिए अजातशत्रु, ऑप्शन नंबर बी में उदयन, ऑप्शन नंबर सी में बिंबिसार और डी में कोई नहीं। लिखा है किस राजा ने वैवाहिक नीति अपना करके अपने राज्य की स्थिति मजबूत की। इसका आंसर क्या हो जाएगा? हम लोग पहले पढ़ भी लिए हैं इसके ऊपर क्वेश्चन में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बिंबिसार। बिंबिसार राजा से राजा की राजकुमारियों से शादी करके अपने क्या करता था? और राज्य का विस्तार करता था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, अजातशत्रु के वंश का नाम क्या था? किस वंश से अजातशत्रु संबंधित था? ए में ऑप्शन क्या है? मौर्य, बी में नंद, सी में हर्यक और डी में क्या है? गुप्त। अजातशत्रु किस वंश से था? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हर्यक वंश। हर्यक वंश के हर्यक वंश से संबंधित था अजातशत्रु। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, अजातशत्रु ने अवंती के हमले से बचने के लिए किलाबंदी की थी, वह उसने वह किला कहाँ बनवाया था? लिखा है कि अवंती के हमले से जो बचने के लिए अजातशत्रु किलाबंदी की थी, जिस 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 किला की बंदी की जिस किला थी, अजातशत्रु ने अवंती के हमले से बचने के जो किलाबंदी की थी उसने वह किला कहाँ बनवाया था? तो इसका ऑप्शन क्या है? ऑप्शन नंबर में पाटलिपुत्रा में, ऑप्शन बी में वैशाली में, ऑप्शन नंबर डी के सी क्या है? अंग में, ऑप्शन नंबर डी क्या है? राजगृह में। इसका आंसर क्या हो जाएगा? उसने किला कहाँ बनवाया था जिसे अवंती के हमले से बचने के लिए किलाबंदी किया था? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी राजगृह।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस, अजातशत्रु किस राज्य को पराजित नहीं कर सका था? किस राज्य को अजातशत्रु पराजित नहीं किया कर सका था? किस पे विजय नहीं पा सका था? ऑप्शन ए में क्या है? अवंती, ऑप्शन बी में कौशल, ऑप्शन सी में वज्जी वैशाली, ऑप्शन डी में इनमें से कोई नहीं। तो पढ़ ही लिए हम लोग, उसी से बचने के लिए बंदी की थी, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number A Avanti. Ajatashatru Avanti राज्य को पराजित नहीं कर सका था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, इलेवन, कि मगध की प्रारंभिक प्रथम राजधानी कौन सी थी? मतलब मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? ये भी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत बार पूछा हुआ है, क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है और सब जानते भी है इसका। इसका ऑप्शन में क्या है? पहला ए में पाटलिपुत्रा, मगध की प्रारंभिक राजधानी कौन सी थी? ए में पाटलिपुत्रा है, बी में वैशाली है, सी में गिरिब्रज जिसका राजगृह भी नाम है राजगीर, और डी में चंपा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number C Giribraj, Rajgir, Rajgir उसको बोलते हैं। ऑप्शन नंबर सी, मगध की प्रथम राजधानी कौन थी? गिरिब्रज या राजगीर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह कि किस शासक द्वारा सर्वप्रथम पाटलिपुत्र का राजधानी के रूप में चयन किया गया? राजधानी मतलब पाटलिपुत्र को राजधानी पहली बार सबसे प्रथम सर्वप्रथम किसने बनाया था? ऑप्शन ए में अजातशत्रु, बी में कालाशोक, सी में उदयन द्वारा और डी में कनिष्क द्वारा। आप लोग अगर आंसर जानते हैं तो ऑप्शन आंसर अपना लिखते जाइए। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी उदयन या उदयन। तो उदयन क्या क्या था? पाटलिपुत्र को पटना को प्रथम राजधानी बनाया था पाटलिपुत्रा में अपना। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह कि पाटलिपुत्र के संस्थापक कौन थे? पाटलिपुत्र संस्थापक कौन थे? ऑप्शन ए में क्या है? उदयन, ऑप्शन बी में अशोक और ऑप्शन बी में, ऑप्शन सी में बिंबिसार, ऑप्शन डी में महापद्म नंद। तो पहले हम लोग पढ़ ही लिए हैं इसका क्वेश्चन। सर्वप्रथम पाटलिपुत्र राजधानी किसने बनाया था? तो जाहिर सी बात है क्या है, वही संस्थापक तो पाटलिपुत्र के थे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए उदयन। या पाटलिपुत्र संस्थापक कौन थे? ऑप्शन ए उदयन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह कि उदयन के बाद मगध साम्राज्य पर किस राजवंश का शासन स्थापित हुआ? उदयन के बाद मगध साम्राज्य पर किस राजवंश का शासन स्थापित हुआ था? ए में क्या है? नंदवंश, बी में शुंग वंश, सी में शिशुनाग वंश और डी में मौर्य वंश। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी शिशुनाग वंश। उदयन के बाद मगध साम्राज्य पर किसका शासन हुआ था? तो शिशुनाग वंश का हुआ था। अगला क्वेश्चन है किस मगध सम्राट ने स्वयं को एक राट कहा है? मगध का किस सम्राट ने स्वयं को एक राट घोषित किया था, एक राट कहा है? ऑप्शन ए में क्या है? बिंबिसार, ऑप्शन बी में अशोक, ऑप्शन सी में अजातशत्रु, ऑप्शन डी में महापद्म नंद। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? स्वयं को एक राष्ट्र किसने कहा है? इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number D Mahapadma Nanda ने। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सोलह, नंद वंश के पश्चात मगध पर किस वंश ने शासन किया था? किस राजवंश ने शासन किया था? नंद वंश के पश्चात मगध पर किस राजवंश ने शासन किया? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ए में मौर्य वंश, ऑप्शन बी में शुंग वंश, ऑप्शन सी में गुप्त वंश, ऑप्शन डी में कुषाण वंश। तो नंद वंश के पश्चात किसने शासन किया था? सबको मालूम होगा ये आंसर। तो क्या है, कौन शासन किए थे? ऑप्शन नंबर ए मौर्य वंश। नंद वंश के पश्चात इसमें मौर्य वंश का शासन मगध पर हुआ था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह, निम्नलिखित में से मगध का कौन सा राजा सिकंदर महान का समकालीन था? ऑप्शन ए में क्या है? महापद्मनंद, ऑप्शन बी में घनानंद, ऑप्शन सी में सुकल्प और ऑप्शन डी में चंद्रगुप्त मौर्य। तो राजा सिकंदर महान, सिकंदर के समकालीन कौन राजा था, कौन शासक था मगध का? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number B Ghananand. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अठारह, मगध में मौर्य वंश के शासन की स्थापना किसने की थी? क्या है कि मगध में मौर्य वंश के शासन की स्थापना किसने भी थी, मतलब मौर्य वंश के संस्थापक कौन थे? तो ऑप्शन ए में क्या है? सम्राट अशोक, ऑप्शन बी चंद्रगुप्त मौर्य ने, ऑप्शन सी में बिंदुसार ने, ऑप्शन डी में इनमें से कोई नहीं। तो मौर्य वंश की स्थापना किसने की थी? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number B Chandragupta Maurya. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त का महल मुख्यतः किससे बना था? जो पाटलिपुत्र में चंद्रगुप्त का महल है वो किससे बना हुआ था? ऑप्शन ए में ईंटों का, बी में पत्थर का, सी में लकड़ी का और डी में मिट्टी का। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी लकड़ी का। चंद्रगुप्त का महल किसका बना था? लकड़ी का। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बीस, जिसके ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन हुआ है। मतलब ये जो ऑप्शन दिया हुआ है इसमें से किनके ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य का विशेष रूप से वर्णन किया गया है? ऑप्शन ए में क्या है? ऑप्शन ए में है भास, ऑप्शन बी में शूद्रक, ऑप्शन सी में विशाखादत्त, ऑप्शन डी में अश्वघोष। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number C Vishakhadatta. Vishakhadatta की जो पुस्तक है मृच्छकटिकम।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इक्कीसवा, क्या निम्नलिखित में से किस मौर्य राजा ने दक्कन की विजय की थी? दक्कन का विजय किस मौर्य राजा ने की थी? ऑप्शन ए में क्या है? अशोक, ऑप्शन बी में चंद्रगुप्त, ऑप्शन सी में बिंदुसार, ऑप्शन डी में कुणाल। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? दक्कन की विजय किस राजा ने की थी, किस मौर्य राजा ने? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number B Chandragupta Maurya ने। दक्कन की विजय करने वाला कौन मौर्य शासक था? Chandragupta Maurya, option number B. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बाईस, अर्थशास्त्र कितने अधिकरणों में विभाजित है? क्या है क्वेश्चन? कौटिल्य जो अर्थशास्त्र पुस्तक लिखी है वो कितने अधिकरण में विभाजित है? ऑप्शन नंबर ए क्या है? ग्यारह, ऑप्शन नंबर बी बारह, ऑप्शन नंबर सी चौदह, ऑप्शन नंबर डी पंद्रह। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? कौटिल्य का अर्थशास्त्र कितने अधिकरणों में विभाजित है? इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी पंद्रह। पंद्रह अधिकरणों में कौटिल्य का अर्थशास्त्र विभाजित है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेईस, मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था। इनमें से मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र कौन था? तो ऑप्शन ए में क्या है? वैशाली, ऑप्शन बी में नालंदा, ऑप्शन सी में तक्षशिला, ऑप्शन डी में उज्जैन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र कौन था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी तक्षशिला। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौबीस, पाटलिपुत्र को इनमें से किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाई? ये जो नीचे ऑप्शन दिया हुआ है चार ऑप्शन, उस चारों में से किसने सबसे पहले अपनी राजधानी पाटलिपुत्र को बनाई? तो ऑप्शन ए में क्या है? Chandragupta Maurya, option number B में अशोक महान, ऑप्शन सी में चंद्रगुप्त विक्रमादित्य और ऑप्शन नंबर डी में कनिष्क। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number A Chandragupta Maurya. इन चारों में से सबसे पहले चंद्रगुप्त मौर्य ने अपनी राजधानी पाटलिपुत्रा को बनाई। ऐसे हम लोग सबसे पहले पाटलिपुत्र की राजधानी किसने बनाई थी? उदयन ने। लेकिन इन चारों में से चारों में से चंद्रगुप्त मौर्य ने पाटलिपुत्रा को सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाई। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पच्चीस, मेगास्थनीज की पुस्तक का नाम क्या है? क्या क्वेश्चन कि मेगास्थनीज का पुस्तक का नाम क्या है? ऑप्शन नंबर ए में अर्थशास्त्र, ऑप्शन बी में ऋग्वेद, ऑप्शन सी में पुराण, ऑप्शन नंबर डी में इंडिका। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? मेगास्थनीज की पुस्तक कौन है? Option number D Indica. अगला क्वेश्चन है अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छब्बीस, मेगास्थनीज किसका दूत था? ऑप्शन ए में क्या है? सेल्यूकस का, ऑप्शन बी सिकंदर का, ऑप्शन सी डेरियस का, ऑप्शन डी यूनानियों का। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? मेगास्थनीज किसका दूत था? Option number A Seleucus Nicator का, जो कोई सिकंदर का दूत था। मेगास्थनीज किसका दूत था? सेल्यूकस निकेटर का। अगला क्वेश्चन है, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस कि वह स्रोत जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है वह क्या है? तो ऑप्शन ए में क्या है? दिव्यावदान, दिव्यावदान। ऑप्शन बी में अशोक के शिलालेख, ऑप्शन सी में इंडिका और ऑप्शन डी में अर्थशास्त्र। इन चारों में से कौन सा स्रोत है जिसमें से पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन किया गया है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number C Indica. Option number C Indica, जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन किया गया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, सेंट्रो सेंट्रोकोटस से चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान किसने की? क्या है? सेंट्रोकोटस से चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान किसने की थी, किसने करवाई थी? तो ऑप्शन ए में क्या है? विलियम जोन्स, ऑप्शन बी में डी आर भंडारकर, ऑप्शन सी में आर के मुखर्जी और ऑप्शन डी में बी एम स्मिथ। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number C B R R K Mukherjee. Sandrocottus से चंद्रगुप्त की चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान किसने करवाई थी? आर के मुखर्जी ने। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनतीस कि अर्थशास्त्र के अनुसार सीता भूमि का अभिप्राय क्या है? अर्थशास्त्र जो पुस्तक है उसके अनुसार सीता भूमि का अभिप्राय क्या है? ऑप्शन ए में न जोते जाने वाली अनुपयोगी भूमि, ऑप्शन बी में ब्राह्मणों के स्वामित्व वाली भूमि, ऑप्शन सी में जनजातियों द्वारा जोती जाने वाली भूमि, ऑप्शन डी में वनीय भूमि। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? जनजातियों द्वारा जोती जाने वाली भूमि। अर्थशास्त्र के अनुसार सीता भूमि का अभिप्राय क्या है? जनजातियों द्वारा जोती जाने वाली भूमि। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीस और लास्ट क्वेश्चन है क्या कि केवल वह स्तंभ जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया था, कौन सा स्तंभ था जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध सम्राट बताया है? ऑप्शन ए में क्या है? मस्की का लघु शिलालेख, ऑप्शन बी में रुमिनदेई का अभिलेख, ऑप्शन सी में रानी का स्तंभ लेख, ऑप्शन डी में भाब्रू शिलालेख। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए मस्की का लघु शिलालेख। इसमें स्वयं अशोक ने स्वयं को सम्राट मगध का सम्राट बताया है। अगर आपको वीडियो पसंद आए दोस्तों तो इसको लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।